Hello everyone, welcome to IFAS। तो कैसे सब लोग आए वो अच्छे होंगे। और यहाँ पे आप सबके लिए बहुत ही अच्छा ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ा न्यूज़ आपके लिए लेके आया हूँ मैं, जहाँ पे जो स्टूडेंट्स UGC NET qualify किए हैं, जिन्होंने jrf क्वालिफाई किया है और those who want to get admitted for the university for the PhD courses, उनके लिए बहुत बड़ा आ, क्या है रूल यहाँ पे जारी किया है यूजीसी ने। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं, yes, new PhD admission rules जो है, जो आपके न्यू एडमिशन जो है पीएचडी का, उसके रिगार्डिंग न्यू रूल्स आ चुके हैं। तो आज हम जानेंगे कि वो न्यू रूल्स बेसिकली है क्या। ओके, उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम जानने वाले हैं आज, ठीक है। तो देखो बच्चों, जैसे कि यहाँ पे दिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, minimum standard and procedure for award PhD degree, इसको कहा गया इस रूल को यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का minimum standard and procedure for award degree regulation 2022, ठीक है। और इसमें ये जो रूल है, ये रूल क्या है, बेसिकली मिनिमम स्टैंडर्ड है। अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं तो उसके लिए जो मिनिमम स्टैंडर्ड होंगे वो यहाँ में दिए, यहाँ पे दिए गए। और ये जो रूल है, ये रूल हर एक यूनिवर्सिटी को, एवरी यूनिवर्सिटी को क्या है, हर एक यूनिवर्सिटी को क्या है, एप्लीकेबल है, जो कि इस्टेब्लिश किया है या फिर इनकॉर्पोरेट किया है सेंट्रल एक्ट या प्रोविंशियल एक्ट है या स्टेट एक्ट, एवरी हर एक कॉलेज के लिए क्या है, एवरी इंस्टीट्यूशन के लिए ये क्या है, कंपलसरी है, मैंडेटरी है। और ये क्या है, डीम्ड यूनिवर्सिटी को भी है, जो कि under section 3 of UGC act में रजिस्टर किया है, ठीक है। तो हम जानेंगे ये पीएचडी के एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है स्टूडेंट। देखो, बहुत बार ऐसा हो जाता है कि हम पढ़ते हैं, कुछ हमारा हमें हासिल करना होता है, लेकिन गवर्नमेंट कुछ अलग रूल लेके आते हैं, तो यहाँ पे हमें दिक्कत थोड़ी हो जाती है, कई बार आसान भी हो जाता है। तो आज हम जानेंगे पीएचडी के एडमिशन के लिए क्या रूल्स है। देखो यहाँ पे जैसे कैंडिडेट हु हैव कंप्लीटेड, जिन्होंने कंप्लीट किया है क्या, two year, two, two, one year two semester master program after four year eight semester bachelor degree program. ये देखो ये क्या है, नया एजुकेशन पॉलिसी जो है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो है, उसके रिगार्डिंग 4 साल का बैचलर डिग्री दिया है, राइट। और आपने क्या किया है, बैचलर डिग्री या फिर 2 साल का आपका मास्टर्स कितना होगा, मास्टर होगा 1 साल का, बैचलर कितना होगा, 4 साल का। एक नया पैटर्न है आपका। और मास्टर्स जैसे कि पुराना था, जैसे कि मैंने किया है मास्टर 2 साल का और बैचलर डिग्री कितना साल का था, 3 साल का था, ठीक है। तो इस तरह से आप दोनों भी कंडीशन में क्या हो, एलिजिबल हो। और लेकिन यहाँ पे आपको अप्लाई करने के लिए आपके मास्टर्स में मिनिमम 55% चाहिए गाइस। यस, मिनिमम मिनिमम 55% अगर आपके पास है तो आप इस रेगुलेशन के हिसाब से बिल्कुल एलिजिबल हो। तो यहाँ पे और एक चीज है, <clears throat> यहाँ पे रिलैक्सेशन भी दिया है। क्या दिया है? रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन मतलब यहाँ पे थोड़ी सी सहूलत दी जाएगी। क्या है देखेंगे, क्या है relaxation? Relaxation of 5% marks और equivalent grade for belonging to S T, OBC, S C और डिफरेंटली एबल इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन और अदर कैटेगरी जो कमीशन ने बताया है टाइम टू टाइम की जो क्या है बैकवर्ड है, इकोनॉमिकली वीकर है, तो इनके लिए 5% रिलैक्सेशन। मतलब अगर उनको 55% नहीं है और इनके मार्क्स, अगर उनके मार्क्स 50% में से 55% में भी आ जाते हैं, 51% भी अगर आ जाते हैं, तो वो उन कैटेगरी के लोग S C, S T, OBC, OBC भी वो लोग जिनके पास नॉन क्रीमी लेयर है, जो नॉन क्रीमी लेयर है वो लोग, ठीक है। और यहाँ पे क्या दिया है देखो, provided that candidate seeking admission for a 4 year bachelor degree program should have minimum 75% mark in aggregate. आपको एग्रीगेट मार्क कितने चाहिए? 75% चाहिए। और यहाँ पे भी रिलैक्सेशन आपको मिलेगा 55 5%, जहां पे S C, S T, OBC category के लोगों को, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लोगों को वहां पे भी रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर कम उतने 5% अगर कम है तो भी वो अप्लाई कर सकते हैं। यस बिल्कुल। And the candidate who have completed MPhil program with 55% in aggregate, अगर जो कैंडिडेट है उन्होंने 55% परसेंटेज से एमफिल प्रोग्राम किया है, मास्टर ऑफ फिलोसफी किया है, तो उनके लिए क्या है इक्विवेलेंट इन पॉइंट स्केल। अगर उन्होंने 55% एग्रीगेट में लिया है तो इक्विवेलेंसी क्या है इसमें 55% वो क्या हो गए अप्लाई कर, कर सकते हैं, और उसमें से भी आपके लिए 5% क्या है आपको रिलैक्सेशन दिया गया है। क्या है? रिलैक्सेशन दिया गया है। नेक्स्ट है student duration of the program. ये ड्यूरेशन कितने दिनों का होने वाला है, ये ड्यूरेशन कितने दिनों का होने वाला है पीएचडी का? PhD program shall be of duration of 3 years. ये पीएचडी कितने कितने साल का होने वाला है? तीन तीन साल का होने वाला है। ये क्या होने वाला है? 3 साल का मिनिमम। मिनिमम ये कितने साल का होने वाला है? मिनिमम 3 साल का हो चुका है। एक्चुअली हो चुका है, होने वाला है नहीं, हो चुका है। मिनिमम 3 इयर्स का पीएचडी मतलब 36 मंथ, 36 महीने। ओके, जहां पे कोर्स वर्क इंक्लूडेड होगा। मैक्सिमम ड्यूरेशन कितना मिलेगा आपको? 6 years from the date of admission. जिस दिन के आपका एडमिशन का डेट होगा उसी दिन से आपका जो ईयर ड्यूरेशन ऑफ प्रोग्राम है वो क्या हो जाएगा, काउंट या फिर कैलकुलेट करना होना शुरू हो जाएगा स्टूडेंट। और यहाँ पे maximum additional 2 year can be given through the process of re registration जो कि आपको एक्सीड, अ, एक्सटेंशन मिलता है। अगर आपका पीएचडी वर्क प्रोग्राम नहीं होता है या किसी तरीके से आप कोई डिले हो जाता है तो आपको 2 साल का एक्सटेंशन वहां पे मिलने वाला है। और provided further that female PhD scholar अगर है एंड पर्सन विद डिसेबिलिटी अगर है जो कि 40% से ज्यादा है, एडिशनल रिलैक्सेशन मिलेगा और 2 साल का। मतलब जो आपका मिनिमम प्रोग्राम है वो प्रोग्राम से आपको अगर नहीं हो रहा है, ज्यादा से ज्यादा सिक्स छह साल का है, अगर आप फीमेल हो तो आपको और ज्यादा 2 साल का क्या मिलेगा, आपको रिलैक्सेशन मिलने वाला है वहां पे, right. However, the total period for the completion of the PhD in such cases should not exceed 10 years from the date of admission. मतलब अगर आप फीमेल हो या फिर डिसेबल हो या फिर डिफरेंटली एबल हो तो आपका कुल मिला के मैक्सिमम पीएचडी का ड्यूरेशन जाएगा मैक्सिमम 10 साल, उससे आगे नहीं जा सकता, राइट, उससे आगे नहीं जा सकता। और female PhD scholars may have provided maternity और child leave for up to 240 days in entire duration of the PhD. मतलब 240 दिनों का, 240 दिनों का 8 महीनों का आपको मैटरनिटी लीव आपको मिल सकता है फीमेल कैंडिडेट को। ओके, चलो देखते हैं next procedure for admission. Procedure क्या क्या है, प्रोसीजर पता होना बहुत जरूरी है। प्रोसीजर में बहुत बार कंफ्यूजन हो सकता है। देखो सबसे पहला रूल यहां पे क्या दिया है कि higher education institute में admit student who qualify fellowship scholarship in UGC NET और यूजीसी सीएसआईआर, फिर नेट या फिर GATE और सी डबल ई डी जो सिमिलर नेशनल लेवल टेस्ट है, और इंटरव्यू ऑन एन इंटरव्यू। मतलब आप जिन लोगों ने नेट क्वालिफाई किया है, jrf क्वालिफाई किया है, सीएसआईआर नेट किया है, GATE किया है, उन लोगों को इंटरव्यू के बेसिस पे लिया जा, जा सकता है। सेकेंड एंड क्या दिया है, और क्या दिया है, एंड एंड और कि जो लोग क्या हुए एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करके आए हैं, जिन्होंने टेस्ट सिलेबस में कितना आपका सिलेबस कितना होगा, रिसर्च मेथोडोलॉजी का 50% होगा, और आपका उस एंट्रेंस एग्जामिनेशन का, जैसे कि, अ, समझो सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी पुणे यूनिवर्सिटी है, वहां पे अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम लेना है, जिन लोगों ने नेट क्वालिफाई नहीं किया है उनका जो सिलेबस होगा एंट्रेंस एग्जामिनेशन का उसका 50% होगा रिसर्च मेथोडोलॉजी, और उसका दूसरा 50% जो होगा आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, कुल मिला के 100% होंगे, right. And student who have scored, जो स्टूडेंट्स ने 50% मार्क्स एंट्रेंस में लिए हैं, ठीक है, मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए क्वालिफाई होने के लिए। Qualify for what, interview round, qualify for interview round, okay. तो 55, 50% कम से कम होने चाहिए, जहां पे आपको फिर से 5% का रिलैक्सेशन मिलने वाला है कैटेगरी के जो स्टूडेंट बिलोंग करते हैं।
ठीक है। और यहाँ पे दिया है हायर एजुकेशन में decide the number of eligible student to be called, मतलब एक इसके पास है जितना हायर एजुकेशन उस कॉलेज के पास, यूनिवर्सिटी के पास जितने सीट्स अवेलेबल है उनके बेसिस पे कॉलेज पे डिपेंड करता है कि उनको कितने स्टूडेंट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाना है। Okay, and provided that selection of candidate on the basis of entrance conducted by the higher education, weightage of 70% for the entrance and 30% for the interview and viva voce. मतलब अगर समझो आपका एग्जाम जो है, अगर आपका एग्जाम कॉलेज में ले लिया है, पीएचडी एंट्रेंस की तरफ गए हो, आपने क्या किया है, उसको एग्जाम का जो है पीएचडी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है उसको वेटेज जाएगा 70% एंट्रेंस को, एंट्रेंस टेस्ट जो है आपको उसका वेटेज जाएगा 75 70% और 30% जो होगा, 30% जो होगा आपका इंटरव्यू होगा, 30% को आपको वेटेज मिलेगा इंटरव्यू को, ठीक है। फिर ये आपको बहुत याद रखना है अच्छे तरीके से, या तो आपको अच्छे से UGC NET, CSIR, GATE exam crack करना है, या फिर एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट जो होती है वहां पे अप्लाई करके ज्यादा से ज्यादा मार्क लेना है, क्योंकि वहां पे सेवेंटी परसेंट, 70% का वेटेज है। ओके स्टूडेंट, 70% का वेटेज है। उसके बाद university and college are eligible to conduct PhD program shall, उनको क्या करना है, एक प्रोस्पेक्टस डिक्लेयर करना है जहां पे उन्होंने क्राइटेरिया क्या है, कितने सीट अवेलेबल है, क्या प्रोसीजर है, क्या सिलेबस है, कौन सी डेट पे होने वाला है, सारे एडमिशन के प्रोसीजर उन हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट को बताना जरूरी है। और द हायर एजुकेशन जो है उन्होंने क्या करना है, लिस्ट ऑफ पीएचडी सुपरवाइजर का जो लिस्ट है उसको मेंटेन करना है, ताकि सुपरवाइजर जो अलॉट होते हैं स्टूडेंट को उनका लिस्ट होना जरूरी है, उनके पास कितने सीट्स अवेलेबल है वो भी उनका रिकॉर्ड रखना इंपॉर्टेंट है। ओके, चलो देखते हैं next, PhD through part time mode. अगर आपको पार्ट टाइम मोड में अगर पीएचडी करनी है तो इसके लिए क्या रूल है, ये बहुत बड़ा झमेला हो जाता है कि अगर हम वर्किंग है, अगर हम कहीं कुछ और पढ़ रहे हैं या काम कर रहे हैं तो हमें पार्ट टाइम पीएचडी करनी पड़ती है। तो पार्ट टाइम पीएचडी के लिए क्या इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, देखो पीएचडी अगर आप पार्ट टाइम मोड में कर रहे हैं, permitted provided all the condition जो है वो सेटिस्फाई करती है या नहीं। सबसे पहले दिया है the higher education institution mention concern shall obtain the no objection certificate. मतलब समझो अगर मैं कोई कहां कहीं पे जॉब कर रहा हूं और मुझे पीएचडी करनी है पार्ट टाइम, तो जहां पे मैं एडमिशन लूंगा, समझो मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहा हूं, तो उस यूनिवर्सिटी को मुझसे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा। कहां से मिलेगा वो? वो जो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है वो कहां से मिलने वाला है? वो मिलने वाला है स्टूडेंट आपका एम्प्लॉयर से।
जो आपका एम्प्लॉय है ऑर्गेनाइजेशन से आपको मिलने वाला है। The candidate is pursue the study on the part time basis and his official duties permit to devote his sufficient time for research. मतलब आपके पास सफिशिएंट टाइम है कि आप रिसर्च कर सकते हो, ठीक है। और थर्ड है इफ रिक्वायर्ड, अगर जरूरत पड़ी, he will be relieved from the duty to complete the course of course work. जरूरत पड़ी तो कोर्स वर्क करने के लिए उसको रिलीव किया जाएगा पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए। ओके, तो ये अगर कंडीशन फॉलो होती है। तीसरी कंडीशन ये है बच्चों, notwithstanding anything contained in the regulation or other law for the time being in force, no higher education institute or research institution, central government और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो क्या करेगा, shall not conduct PhD program through distance and online mode. ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है आपके लिए। कोई भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, सेंट्रल है, स्टेट गवर्नमेंट है, कोई भी डिस्टेंस मोड में, डिस्टेंस मोड में पीएचडी या फिर ऑनलाइन मोड में पीएचडी परस्यू करने नहीं देगा। डिस्टेंस और पीएचडी ऑनलाइन मोड में पीएचडी करने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके लिए। तो देखते हैं आगे क्या है। ग्रांट ऑफ एमफिल डिग्री, तो हायर एजुकेशन को क्या करना है, they shall not issue, they shall not provide the MPhil degree और इशूइंग अ प्रोविजनल सर्टिफिकेट। देखो पीएचडी का टाइम बढ़ चुका है, ड्यूरेशन बढ़ चुका है, मैक्सिमम छह साल हो चुका है, तो आपको एमफिल करने की जरूरत नहीं, एमफिल अभी स्क्रैप हो गया है। तो no higher education should provide that degree. And यहाँ पे प्रोविजनल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा prior to the actual award, prior to the actual award. अगर आपको अवार्ड मिलने वाला है तो आपको उसके पहले क्या मिलने वाला है, आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी मिलेगा। और award of degree prior to notification on this regulation, ये सारे रूल्स भी यहाँ पे दिया है, ठीक है। और यहाँ पे देखो डिपॉजिटरी इन्फ्लिबिनेट, मतलब following the successful completion of the PhD, higher education institution को क्या करना है कि उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉपी जो है थीसिस का इन्फ्लिबलीनेट प्लेटफॉर्म पे क्या करना है, अपलोड कर देना है। ये जिम्मेदारी किसकी है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट की है। इन्फ्लिबलेट जो है हमारा पीएचडी डिपॉजिटरी है, पीएचडी डॉक्यूमेंट इलेक्ट्रॉनिक डिपॉजिटरी है, उस पे वहां पे वो अपलोड कर देना है। तो स्टूडेंट्स जैसे कि हमने पढ़ा, जैसे कि हमने देखा, ये क्या है, पीएचडी के लिए बहुत, जो स्टूडेंट पीएचडी करना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ा अपडेट है। आपको इसको अच्छे तरीके से जानना है, मैंने बताया है, समझ लेना है और पीएचडी के लिए अप्लाई करना है। तो I wish you all the best for your future journey of PhD and I may call you early, जल्द से जल्द मैं आपको डॉक्टर कहला सकता हूं। ओके स्टूडेंट, तो thank you so much for joining, enjoy your day and happy learning with IFAS. Thank you.